जब इस प्रकार का जोड़ दिया हो तो हम कैसे इसको सॉल्व करेंगे, आइए जानते हैं। जैसे आठ प्लस अठासी प्लस आठ सौ अठासी प्लस आठ हज़ार अठासी प्लस अट्ठासी हज़ार आठ सौ अट्ठासी लिखा है, इसको कैसे सॉल्व करें। इससे पहले क्या करेंगे, आठ को कॉमन कर लेंगे और एक प्लस ग्यारह प्लस एक सौ ग्यारह प्लस एक हज़ार ग्यारह प्लस ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह प्लस, इसमें क्या करेंगे, अंक को गिन लेंगे। अंक कितना है तो एक दो तीन चार पाँच और आठ में उससे गुना कर लेंगे। आठ में एक दो तीन चार पाँच से गुना कर लेंगे, इसका आंसर आ जाएगा मेरा। तो आठ पच्चीस चालीस का जीरो हुआ, हाथ में चार हुआ, आठ चौका बत्तीस और चार छत्तीस हुआ, हाथ में तीन हुआ, आठ त्रिया चौबीस और चौबीस तीन सत्ताईस, हाथ में दो हुआ, आठ दूना सोलह, सोलह दो अट्ठारह के आठ हुआ, हाथ में एक हुआ, आठ एक आठ एक नौ। इस प्रकार से इसका हम आंसर निकाल सकते हैं और ये इसका आंसर आप लोग निकालिएगा। आइए, जब दशमलव में इस हो जोड़ना हो हमको तो उसका आंसर कैसे निकालें, इसके लिए सेम प्रोसेस करेंगे। फाइव को कॉमन छाट लेंगे और zero point one plus zero point one one plus zero point one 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 plus zero point zero point one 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 plus zero point one one करके क्या करेंगे, इसमें फर्स्ट में इसमें वन टू थ्री लिखते थे, यहाँ फाइव से स्टार्ट करेंगे, zero point five four three two one से मल्टीप्लाई करेंगे। तो पाँच से इसमें गुना कर रहे हैं तो आइए देखते क्या आंसर होगा इसका। पाँच में एक से गुना करेंगे तो पाँच होगा, पाँच में दो से गुना करेंगे तो दस हुआ, दस का जीरो हाथ में एक हुआ, पाँच में तीन से गुना करेंगे पंद्रह एक सोलह का छः हुआ, हाथ में एक हुआ, पाँच में चार से गुना करेंगे बीस एक इक्कीस का एक हुआ, हाथ में दो हुआ, पाँच में पाँच से गुना करेंगे तो पच्चीस और दो सत्ताईस, और यहाँ दशमलव एक अंक के बाद बैठा देंगे। इस प्रकार से इसका आंसर निकालेंगे और ये इसका आंसर आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा लोग। और आइए ऐसे जैसे बत्तीस बयालीस बावन बासठ और बहत्तर का जोड़ना हमको है और एक लाइन में आंसर निकालना है, तो हम इसमें क्या देखेंगे, देखेंगे अंक कितना का अंतर है, दस का अंतर है। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे छोटा में सबसे बड़ा अंक को जोड़ लेंगे। तो आइए सबसे छोटे में सबसे बड़ा अंक को जोड़ कर हम क्या करेंगे, लिखेंगे एक सौ चार हुआ। अब एक सौ चार में क्या करेंगे, हम इसमें पाँच से मल्टीप्लाई कर लेंगे और डिवाइड बाई टू कर देंगे और इसको काट लेंगे। तो पाँच दूना दस और दो दूना चार, अब इसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे तो पाँच दूना दस के जीरो हाथ में लगा एक, पाँच पच्चीस और एक छब्बीस। इस प्रकार से जब पाँच का भी अंतर हो तो सेम ऐसा ही प्रोसेस करेंगे। जैसे चालीस है, पैंतालीस है, पचास है, पचपन है, साठ है, तो क्या करेंगे, सबसे छोटा अंक और सबसे बड़ा अंक को ऐड कर लेंगे। तो साठ प्लस चालीस सौ हुआ, सौ में क्या करेंगे, अंक गिन लेंगे कितना अंक है, एक दो तीन चार पाँच अंक है, पाँच से गुना कर लेंगे और डिवाइड बाई टू कर लेंगे और इसको काट लेंगे। पाँच दूना दस और पचास का पचास को पाँच से गुना कर लेंगे, अढ़ाई सौ हो गया। और इसका आंसर बावन बासठ बहत्तर और बेरासी का आंसर आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा लोग। साथ में आइए एक मल्टीप्लाई हम लोग सीखते हैं इजी इजी स्टेप में, जिससे हमको थ्री अंक का मल्टीप्लाई करना है।
तो इसको हम कैसे इजी बना ले, तो आइए इसको ले देख लेते हैं। जैसे थ्री एट थ्री है तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई नाइन से करेंगे, plus three eight three multiply करेंगे एट से, plus three eight three multiply करेंगे थ्री से। इस प्रकार हम कर लेंगे। नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, नौ का पारा तीन बार करेंगे सत्ताईस हुआ, सत्ताईस का दो हाथ में लगा दो, बहत्तर दो चौहत्तर का चार हाथ में लगा सात, सत्ताईस और सात चौंतीस हुआ। और इसमें क्या करेंगे, यहाँ पर देख लेंगे नौ के बाद कितना अंक है, एक दो, दो जीरो यहाँ बैठा लेंगे, फिर प्लस कर लेंगे, फिर तीन सौ तिरासी में आठ से गुना करेंगे, आठ तिरका चौबीस का चार हाथ में लगा दो, आठ चौंसठ दो छाछठ के छः हाथ में लगा छः और चौबीस छः तीस। और यहाँ देखेंगे आठ के बाद कितना अंक है, उसका एक जीरो बैठा लेंगे, फिर इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, तीन का पारा तीन बार करेंगे नौ होगा, आठ त्रिका चौबीस का चार हुआ, हाथ में लगा दो, नौ दो ग्यारह। अब इसको हम ऐड कर लेंगे, आइए इसको ऐड करके देख लेते हैं। नौ का नौ लिख देंगे और चार चार आठ हो गया, एक और छः सात हुआ, सात सात चौदह हुआ, चौदह का चार हाथ में लगा एक, एक दो हुआ, दो दो चार छः हुआ, छः हो गया, यहाँ पर तीन और चार सात हुआ और तीन का तीन हो गया। इस प्रकार हम इसका आंसर निकाल सकते हैं और इसका आंसर आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा लोग।